Hello everyone, you are welcome to best notes tutorial. और आज हम बात करने जा रहे हैं यूरोपीय कंपनियों के आगमन के बारे में। तो सबसे पहले हमें जानना है कि जो कंपनियां आई थी उनका सीक्वेंस क्या था। तो उसके लिए आप लोगों को पता ही होगा, जैसे मैंने फर्स्ट वीडियो में आप लोगों को जब इंट्रोडक्शन दिया था हिस्ट्री का, तो उसमें मैंने आप लोगों को दो फॉर्मूले बताए थे। तो उसमें आपका जो आगमन का क्रम था या एस्टेब्लिशमेंट का क्रम था वो आप लोगों को मैंने बताया था। तो पहला क्या था आपका P D E D F, alright, P D E D F. और जो इस्टेब्लिशमेंट का था, ठीक है, तो उसमें आप लोगों को याद रखना है आपका आएगा पी, फिर आएगा आपका ई इंग्लिश, फिर आया था आपका डच, फिर Danish, and then F, and then last जो आए थे वो स्वीडिश आए थे। तो स्वीडिश आपको आप याद रख सकते हैं P E D D F. तो आपके पास में दो फॉर्मूले आ गए, ठीक है। तो इस तरह से आप लोगों को याद रखना है। अब इस्टेब्लिशमेंट की जो ईयर्स हैं वो लोग वो आपको याद रखने हैं वन बाय वन। फर्स्ट है आपका पुर्तगाली, जो पुर्तगाली आए थे आप लोगों में 1498 में आए थे, तो 1498। फिर उसके बाद आपको याद रखना है 1600, थर्ड है आपका 1602, फिर आपका 1616, और फिर आपका आएगा 1664, और फिर आया आपका 31। तो इसे आप इस तरह से आ, कर सकते हैं 1731। अब आप इस, इसके आगे लिखना शुरू कीजिए P E D D and then F and then finally S. तो ये हो जाएगा आपका पुर्तगाली जो हो गए आपके English, and then came Dutch, and later Danish, and after that there were French, and finally there were Swedish. तो आप लोगों को इस क्रम में ही इन्हें याद रखना है। अब इसको जो ट्रिक है वो तो आप लोगों ने याद कर ली होगी, P E D D F करके आपको एस लास्ट में याद रखना है आप लोगों को। यूजुअली स्वीडिश पूछी नहीं जाती कंपनी, तो इस तरह से आप लोगों को याद रखना है। और जो लास्ट की जो डिजिट है उन्हें आप याद कर लीजिए। यूजुअली इसमें बहुत वेरिएशन नहीं पूछा जाता है, तो आप लोगों को इस तरह से याद रखना है इसे nine eight zero zero two zero two one six six four three one. तो आपको इसी सीक्वेंस में इसे एज अ फ़ोन नंबर याद करना है। क्या आप कर सकते हैं यूरोपीय कंपनियों के फ़ोन नंबर जो होते हैं वो किस तरह से होते हैं, nine eight zero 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 two sixteen sixty four और थर्टी वन। तो अब एक और तरीका मैं आप लोगों को बताता हूँ, इसे आप रीजनिंग के तौर पे याद करने की कोशिश कीजिए, जो मैं आप लोगों को ट्रिक बताता हूँ। यहाँ पे आपका आ गया लास्ट में एट है आपका, ठीक है। तो एट जीरो जीरो एट के बाद तो जीरो जीरो है, तो इसके बाद आ गया आपका टू और फिर आपका सिक्सटीन। तो एट टू जा क्या होता है आपका सिक्सटीन होता है। सिक्सटीन फोर जा कितना होता है आपका सिक्सटी फोर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, सिक्सटीन फोर जा, तो ये हो गया आपका एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर। तो आप सिक्सटीन फोर जा भी करेंगे तो फोर आपका यहाँ पे आया है। तो इस तरह से भी आप लोग इसे रीजनिंग करके, रीजनिंग का यूज करके आप इसे पूरा प्रिपेयर कर सकते हैं। बहुत अच्छे से आप लोगों को याद हो जाएगा। बाकी यहाँ पर तो आप देखेंगे फोर्टीन, सिक्सटीन, सिक्सटीन, सिक्सटीन और सिक्सटीन और सेवनटीन ही है। ये वैसे भी याद रखने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को, बट आप इसे फाइनली इस तरह से कर सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं यूरोपीय कंपनियों के आगमन से जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सीक्वेंस आप लोगों को याद हो गया होगा, ईयर्स आप लोगों को याद हो गए होंगे, eight zero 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 two and then sixteen, sixty four और थर्टी वन, ये आप लोगों को याद हो गया होगा, ठीक है। फ़ोन नंबर की तरह आप लोग इसे याद कर सकते हैं। अब आप लोगों के पास है कि जो जो चीज़ आप लोगों को दिखाई दे रही है वो फोर्टीन नाइन्टी एट में हुआ क्या था। फोर्टीन नाइन्टी एट में वास्को डी गामा जो था वो आया था कहाँ पे, कालीकट जगह पे आया था। फ्रांसिस्को दी अल्मीडा ये भारत का प्रथम वाइसराय था पुर्तगाली। अगर पूछा जाए कि पुर्तगाली प्रथम वाइसराय कौन था तो आपका फ्रांसिस्को दी अल्मीडा था। तो आ, आप लोग इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट है आपका जमोरिन। जमोरिन कौन था? वास्को डिगामा का इसने स्वागत किया था। कहाँ पर? इंडिया में। वास्को डिगामा कहाँ से आया था? वो था आपका पुर्तगाल। कोलंबस स्पेन से आया था। कैप्टन कुक जो आया था वो ब्रिटेन से आया था, और जो तस्मान था वो हॉलैंड से आया था, ठीक है। तो अगर आप इन्हें मैप पर करके देखेंगे ज़्यादा बेटर रहेगा आप लोगों के लिए। मैप पर इन आ, जो पुर्तगाल है, स्पेन है, ब्रिटेन है और हॉलैंड है, एक बार ज़रूर इन इन चीज़ों को आप लोग मार्क कर दीजिए जो आप लोगों के पास में वर्ल्ड का मैप है, और उससे आप लोग इसे देख सकते हैं। इजीली आप इसे रिलेट कर पाएंगे कि कहाँ कहाँ से कोई आया होगा। अब अगर आप इंडिया जो वर्ल्ड का मैप है इसे आप बहुत शॉर्ट में अगर खींचना चाहते हैं तो आप इस तरह से खींच लीजिए, देखिए, ठीक है। इस तरह से आप लोगों को इसे बहुत शॉर्ट में अगर बनाना है इंडिया का मैप, सॉरी वर्ल्ड का मैप, तो आप इसे इस तरह से बनाएंगे <clears throat> तो ये लगभग आपका वर्ल्ड का मैप बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आप लोग देखेंगे कि नीचे जो था यहाँ पर, तो ये जो पॉइंट था इसे बोला जाता आपका केप ऑफ गुड होप। तो केप ऑफ गुड होप इसे यहाँ पर इस जगह को कहा जाता है, ठीक है। तो काफ़ी सारी चीज़ें हम बाद में डिस्कस करेंगे इन डिटेल जब हम जियोग्राफी इसके बाद पढ़ने वाले हैं, लेकिन बस मैंने आप लोगों को कहा कि अभी प्रैक्टिस के लिए आप लोगों को इसे करना है। तो जो भी यहाँ से यहाँ आप लोग देखेंगे कि ये आपका अफ्रीका है, ठीक है। तो अफ्रीका से तो यहाँ से जो स्पेन हो गया, हॉलैंड हो गया, ये डच हो गए जो हॉलैंड से आते थे, पुर्तगाल हो गया, ये सारे स्पेन हो गया, तो ये सारे लोग जो भी आते थे यूजुअली यहाँ से आते थे, ठीक है। सिर्फ एक जो तस्मान था, तस्मान ही एक ऐसा आ, कह सकते हैं हम कि यात्री था जो ऊपर की तरफ से आया था और इधर से आया था। तो यहाँ पे जब वो तस्मानिया की तरफ आया था यहाँ पे, तो यहाँ पे उसे मिला था आ, जो बॉस, जो जल संधि है, ठीक है, या स्ट्रेट हम उसे कहते हैं, सारी चीज़ें बाद में हम जियोग्राफी में पढ़ने वाले हैं। तो तस्मानिया, तस्मान यहाँ तक आया था, इसलिए इसे तस्मानिया जो देश है वो यहाँ पर है। तो इस तरह से आप लोगों को काफ़ी सारी चीज़ें बाद में हम ज्योग्राफी में पढ़ेंगे। फिलहाल आपको सिर्फ मार्क करना है कौन सी चीज़ें कहाँ पर है। जैसे हॉलैंड है उसे मार्क कर लीजिए, ब्रिटेन है, स्पेन है, पुर्तगाल है। मैंने आप लोगों को ऑलरेडी मैप दिया हुआ है वर्ल्ड का। उसके बाद आता है आप लोगों के पास क्वेश्चन कि जो पुर्तगाली पावर थी या शक्ति थी उसका वास्तविक संस्थापक किसे कहा जाता है, तो वो कहा जाता है अल्बुकर्क। मैंने आप लोगों को ऊपर एक क्वेश्चन किया था यहाँ पे, कंफ्यूजन ना हो जाए आप लोगों को। जो प्रथम वायसराय था वो तो कौन था, फ्रांसिस्को दी अल्मीडा था। लेकिन फ्रांसिस्को दी अल्मीडा ने इतनी कोई स्टैब्लिश नहीं किया था किसी पावर को, पुर्तगाली जो पावर थी वो किया था आपका अल्बुकर्क ने। उसके बाद आता है कि भारत में जो प्रथम दुर्ग बना था वो कहाँ पर बना था, वो था आपका कोचीन में बना। और सर्वप्रथम व्यापार जो भारत में किया था वो पुर्तगालियों ने ही किया था, क्योंकि सबसे पहले वही आए थे, इसलिए सबसे पहले व्यापार भी उन्होंने ही किया था। दूसरी बात यह कि जितने समुद्र में जो अपना एक पावर को इस्टेब्लिश किया था वो पुर्तगालियों ने सबसे ज़्यादा किया था या पुर्तगीज़ ने किया था, ठीक है। प्रथम सामुद्रिक व्यापार केंद्र जो इस्टेब्लिश किए थे वो भी पुर्तगालियों ने किए थे। और हुगली नदी में जो हुगली नदी हुगली जगह पर, सॉरी, हुगली जगह पर जो फैक्ट्री बनाई थी सबसे पहले वो पुर्तगालियों ने कही थी, बनाई थी। या क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है कि पुर्तगालियों ने जो सबसे पहले फैक्ट्री बनाई थी वो कौन सी जगह पर बनाई थी, तो वो है आपका हुगली। और पुर्तगाली जो प्रथम पहुंचे थे वो था आपका पांडिचेरी में। यहाँ पर आप लोगों को याद रखना है कि जो हुगली थी यहाँ पर उनकी फैक्ट्री बनी थी पुर्तगालियों की, लेकिन जो पांडिचेरी को अगर प्रथम फर्स्ट कैप्चर जिसने किया था वो भी पुर्तगाली थे। तो अगर कैप्चर की बात आए कि पांडिचेरी को सबसे पहले किसने कैप्चर किया था, क्योंकि यूकेपीएससी में ये क्वेश्चंस पूछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, इसी तरीके से आपको इन्हें इसी तरीके से याद भी रखना है, क्योंकि ये जो फॉर्मेट है वो यूकेपीएससी का ही है। तो पूछा जाएगा आपको कि हुगली में सबसे पहले फैक्ट्री किसने बनाई, तो वो था आपका पुर्तगालियों ने। और जो पांडिचेरी किसने सबसे पहले कैप्चर किया था वो भी पुर्तगालियों ने किया था। जॉब चार्नक आप लोगों को याद रखना है, जॉब चार्नक ने कल, कलकत्ता को क्या किया था, इस्टेब्लिश किया था, उसके संस्थापक थे।
अंग्रेज जो थे उनका पहला कारखाना कहाँ पे था? तो उनका मछली पट्टनम में कारखाना था। और मछली पट्टनम अगर आप इंडिया के मैप को इस तरह से देखेंगे, ये आपका इंडिया का मैप हो गया, तो मछली पट्टनम आप लोगों को यहाँ पर दिखेगा, ठीक है। तो आप लोग ये कह सकते हैं कि शॉर्टकट बनाने के लिए या, या इस चीज़ को अपने दिमाग में इस्टेब्लिश करने के लिए कि मछली खाने के बाद अंग्रेज़ों ने अपना पहला कारखाना बनाया था। और अगर हम बात करें कि अंग्रेजी जो कारखाना बना था पूर्वी भारत में सबसे पहले, तो वो कहाँ बना था? वो बना था आपका उड़ीसा में। अब डुप्ले, डुप्ले को आप लोगों को किस तरह से याद रखना है कि ड्यूप वर्ड से याद रखना है। ड्यूप वर्ड का मतलब हिंदी में जो होता है, ड्यूप वर्ड का मीनिंग होता है धोखा देना, ठीक है। तो एक अंग्रेज था, उसका नाम था ड्यूप्ले। तो ड्यूप्ले ने क्या किया था, उसने सबसे पहले जो था 1746 में मद्रास पर उसने कब्जा कर लिया था। अब डुप्ले कौन था आप लोगों का? वो था आपका फ्रांसीसी लीडर। ध्यान दीजिए, ये क्या है आपका अंग्रेज नहीं, ये आपका सॉरी हम इसे कहेंगे ये फ्रांसीसी था लीडर, और उसने 1746 में मद्रास पर कब्जा कर लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया आपका फोर्ट विलियम से। तो ये आपके वर्ड्स हैं, आप लोगों को बिल्कुल क्लियर होने चाहिए। अगर हम, मैंने कहा आप लोगों को किसी आप जूम करके आप खुद की प्रैक्टिस कर सकते हैं कि फोर्ट विलियम्स कौन था। इस तरह से ऊपर आपका आ गया डुप्ले। डुप्ले जो था वो फ्रांसीसी लीडर था। 1746 में उसने मद्रास पे कब्जा किया था। अंग्रेजों ने जो पहला कारखाना बनाया था वो मछलीपट्टनम में बनाया था। जॉब चार्नॉक ने कलकत्ता की स्थापना की थी। पांडिचेरी को प्रथम किसने कैप्चर किया था फर्स्ट टाइम, वो था आपके पुर्तगाली। हुगली में फैक्ट्री पुर्तगाली का था। ये सारी चीज़ें आप लोगों को याद रखनी है, ठीक है। तो आप लोग इसी तरह से इसे जूम करके अपना जो एक सेल्फ टेस्ट कर सकते हैं। तो ये आप लोग एक बार इस पीडीएफ को जब फिनिश करते हैं तो इस तरह से आप लोग इसे ज़रूर एक बार प्रैक्टिस कर लिया कीजिए। उसके बाद आता है फोर्ट विलियम। फोर्ट विलियम जो है वो क्या है आप लोगों का एक तरह से एक, एक फोर्ट था जो कि डच निर्मित है, मीन्स डच लोगों ने इसे बनाया था। और ये अभी अगर आधुनिक बात की जाए, जो मॉडर्न पीरियड की बात की जाए, तो आधुनिक कोची में और पुर्तगालियों को हराने के बाद इसको बनाया गया था। क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो यहाँ पर जो ईआईसी थी ईस्ट इंडिया कंपनी, उसका इंडिया में इस्टेब्लिश होने के पीछे क्या कारण थे? तो उसमें दो कारण मुख्य थे। जो पहला था वो था भारत में राष्ट्रीय भावना की कमी थी, क्योंकि यहाँ पर छोटे-छोटे राज्य थे और एक राज्य जब टूटता था या हारता था तो दूसरे राज्य को उसके बारे में कोई एक तरह से उसे सपोर्ट नहीं करता था दूसरा राज्य। दूसरा था कि सेना में प्रशिक्षण की कमी थी, डिसिप्लिन की कमी मानी जाती है। लीवेंट कंपनी, लीवेंट कंपनी ने ब्रिटिश कंपनी को क्या किया था, अधिकार पत्र दिया था यहाँ पर कंपनी खोलने के लिए। मीन्स जो ब्रिटेन की कंपनी थी ये, और ब्रिटेन की कंपनी लीवेंट कंपनी ने ईआईसी को क्या किया था, एक अधिकार पत्र दिया था। अकबर, अकबर कैसे रिलेटेड है कंपनियों के आगमन से, तो ईस्ट इंडिया कंपनी जब बनी थी लंदन में, उस टाइम इंडिया में जो शासक था वो कौन था, अकबर था। लेकिन जब प्रथम कारखाना यहाँ पे खोला गया था, तो हम जानते हैं कि जो प्रथम कारखाना था वो कहाँ पे खोला गया था, मछलीपट्टनम में। उस टाइम पे ईआईसी का तो किसकी इजाज़त मिली थी, वो था आपका जहांगीर। तो जहांगीर के टाइम पे प्रथम कारखाना खोला गया था। तो इसी तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि लंदन में जब ईस्ट इंडिया कंपनी को इस्टेब्लिश किया गया था, बनाया गया था, उस टाइम इंडिया में जो शासक था वो कौन था, जब प्रथम कारखाना बना था तब ज, आ, कौन था, तो जहांगीर था। और उसके बाद जो प्रथम फैक्ट्री अंग्रेज़ों की सूरत में खुली थी वो 1613 में खुली थी। और स्वाली, स्वाली का जो युद्ध हुआ था, ये एक जगह का नाम है स्वाली, और इसमें पुर्तगाली हार गए थे अंग्रेज़ों से, और अंग्रेज़ों की तरफ से जो लड़ रहा था वो था आपका थॉमस बेस्ट। तो बेस्ट ने स्वाली में बेस्ट काम किया और उसने अंग्रेज़ों को जिता दिया था, मीन्स जो पुर्तगाली थे वो हार गए थे। सूरत में प्रथम कारखाना जो अंग्रेज़ों ने खोला था वो कब खोला था, आप लोग ध्यान रख सकते हैं इसको 1613 में। पुर्तगालियों ने बम्बई दिया आ, किसको, ये पुर्तगालियों ने बम्बई जो दिया था वो अंग्रेज़ों को दिया था। यहाँ पे आप लोग लिख सकते हैं ब्रिटिशर्स को उन्होंने ये दे दिया था। Sir John Child, Sir John Child जो है वो औरंगजेब ने भगा दिया था। इसे आप लोगों को इस तरह से याद रखना है कि जो चाइल्ड था मीन्स औरंगजेब ने उसे कहा कि तू तो बच्चा है और उसे उसे भगा दिया था, ठीक है। उसके बाद आता है आपका कर्नाटक युद्ध। कर्नाटक युद्ध होने का कारण क्या था? कारण ये था कि जो फ्रांसीसी जहाज़ थे उनका अधिग्रहण कर लिया गया था, उनको अपने पास रख लिया गया था अंग्रेज़ों के द्वारा। तो फिर आप लोगों का बिल्कुल क्लियर हो चुका है कि जो कर्नाटक का युद्ध हुआ था वो किस किस के बीच हुआ हुआ होगा। तो वो हुआ था आपका अंग्रेज़ों और फ्रांस के बीच में हुआ था। प्रथम कर्नाटक युद्ध एक्स लॉ चैपल संधि के द्वारा इसको क्या किया गया था, स्थगित कर दिया गया था। तो अगर बात आती है कि एक्स लॉ चैपल संधि किससे रिलेटेड है, तो वो है आपका प्रथम कर्नाटक युद्ध से। द्वितीय कर्नाटक युद्ध ये अनिर्णायक रहा या ये ड्रॉ आपका रहा। तृतीय जो हुआ था उसमें पेरिस की संधि के साथ में ये अंत हो गया था, मीन्स पेरिस की संधि की गई थी तब जाके तृतीय कर्नाटक युद्ध खत्म हुआ था। प्रथम मैसूर युद्ध जो हुआ था उसमें ब्रिटिश हारे थे।
डुप्ले जो था, डुप्ले ने राजाओं के झगड़े में, झगड़ों में हिस्सा लेना शुरू किया था और फ्रांसीसी जो प्रथम कारखाना खुला था वो भी आपका सूरत में खुला था। फ्रांसीसी कंपनी लुई चौदहवें के काल में, तो फ्रांसीसी कंपनी जो भारत में आई थी वो किसके काल में आई थी? उस टाइम में जो फ्रांस में राजा था वो लुई चौदहवां था, फोर्टीन्थ। कॉलबर्ट कौन था? कॉलबर्ट जो है वो फ्रांसीसी कंपनी का संस्थापक है। तो आप लोगों के पास में बहुत सारे नाम आ रहे हैं, अल्बुकर्क, कॉलबर्ट और डुप्ले, इसी तरह से बहुत सारे नाम आएंगे। तो आप लोगों का एक जो मैंने आप लोगों को एक्सरसाइज दी है कि आपको हिस्ट्री में ज़्यादा से ज़्यादा रटना होता है और जब तक वोकेबलरी आपकी नहीं बनेगी तब तक हिस्ट्री आपको याद नहीं होगी। तो ये सारे जो वर्ड्स हैं इन्हें आपको रिपीटिशन करना बहुत ज़रूरी है, इसलिए इनका, इनको जूम कीजिए और इस पीडीएफ का अच्छे से यूज़ कीजिए। डच जो है कारखाना वो कहाँ पे बना था? वो चिनसुरा में बना था, बंगाल में। चिनसुरा जो जगह है वो बंगाल में है। आप लोगों को एक चीज़ याद रखनी है कि जैसे अगर डच के बारे में आता है कि डच कौन सी जगह पे उन्होंने बनाई थी, तो चिनसुरा उससे रिलेटेड होगा, तो आपको याद रहेगा डच से ही आपका च से याद रहेगा चिनसुरा। अगर आने की, आने का जो क्रम पूछा जाए, आने का क्रम पूछा जाए तो इसमें पहला आपका पांडिचेरी, पांडिचेरी में फ्रेंच आए थे, गोवा में पुर्तगीज आए थे, ट्रैनकोबार में डैनिश या डेंस आए थे और सद्रास में डच आए थे। सबसे अंत में कौन आए थे? तो सबसे लास्ट में आए थे जो वो थे आपके फ्रांसीसी या फ्रेंच जो थे वो लास्ट में आए थे। ये तो मैं आपको फर्स्ट वीडियो में भी बता चुका हूँ जो आने का क्रम है और जो कंपनीज का इस्टेब्लिशमेंट का क्रम है। आपको बस इन्हें जूम करना है और बहुत अच्छे से इन्हें प्रैक्टिस करना है सारे क्वेश्चंस को। तो इस चैप्टर में इतना ही, मिलते हैं अगले चैप्टर में अ, अगले प्रैक्टिस सेट के साथ। इस-, लेकिन इसमें आप लोगों को प्रैक्टिस ज़रूर करनी है, प्रैक्टिस, अ, बढ़ाइए, रिपीटिशन बढ़ा दीजिए। तो मिलते हैं अगले लेसन में, तब तक के लिए बाय बाय।